हेलो दोस्तों, KK Hindi ज्ञान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं कि अपना यूट्यूब चैनल का रेवेन्यू और अर्निंग्स कैसे हम देख सकते हैं। तो इसके लिए आपको यूट्यूब पे जाना है, उसके बाद लॉगिन कर लेना है। चलो मैं लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद आपको क्लिक करना है यूजर सेटिंग्स पे, ये जो यूजर अकाउंट है उस पर। उसके बाद आपको ये सेलेक्ट करना है यूट्यूब स्टूडियो बीटा वर्जन। तो आप यूट्यूब स्टूडियो आपका इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना खुद का अर्निंग्स देख सकते हो। एनालिटिक्स पे क्लिक करना है। उसके बाद एनालिटिक्स पे क्लिक करने के बाद ये आपका अर्निंग सारा एनालिटिक्स देख सकते हो, सारा डिटेल्स, कितने वॉच टाइम हुए, व्यूज कितने हुए, सब्सक्राइबर्स कितने हैं, राइट, कितने सब्सक्राइबर्स लास्ट 28 डेज में। ये जो एनालिटिक्स है लास्ट 28 डेज का है। और ये जो रेवेन्यू दिखा रहा है आपका, your estimated revenue, वो डॉलर में दिखा रहा है, वो लास्ट 28 डेज का है। यहाँ पे आप ड्रॉप डाउन पे क्लिक करोगे तो यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। लाइक अभी अक्टूबर 2008 है, तो अक्टूबर की अर्निंग मेरी कितनी है वो मैं इजीली देख सकता हूँ। ये $217.58 है। इस तरह से मेरी लास्ट मंथ की अर्निंग कितने, सितंबर के इनकम कितनी हुई वो भी मैं देख सकता हूँ यहाँ से। तो सितंबर की इनकम सितंबर 2018 का इनकम देख रहा हूँ 363, ऑलमोस्ट $363 है। तो ये रेवेन्यू मेरा सितंबर का है जो इस मंथ में पे आउट होगा। आज 21 है, आज संडे है, कल 22 है, 22 में मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। फिर यूट्यूब वाले 22 को ट्रांसफ़र करेंगे, लेकिन मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा ऑलमोस्ट 24 तक। तो एग्जैक्ट यही आपको अमाउंट पे किया जाएगा सितंबर को। इसी तरह आप अगस्त का देखना चाहते हो तो अगस्त का भी देख सकते हो। अगस्त में मुझे इतना डॉलर पे किया गया था, इतना डॉलर को रुपी में कन्वर्ट करोगे जो अमाउंट आता उस समय वही मुझे पे किया गया था। इस तरह से आप कुछ कस्टम भी लगा सकते हो कि कोई स्पेसिफिक डेट रेंज, इस डेट से इस डेट तक मेरे को कितनी इनकम थी वो भी आप देख सकते हो। तो ये तो हुआ यूट्यूब क्रिएटर स्टूडियो में आके अपना रेवेन्यू देख सकते हो। इसके अलावा भी डायरेक्टली यूट्यूब पे भी आप देख सकते हो। जैसे कि मैं यूट्यूब पे जा रहा हूँ और ये मैं यूट्यूब पे चला जाऊंगा। यहाँ जाने के बाद यहाँ आपको डायरेक्टली यहाँ भी एनालिटिक्स है और एनालिटिक्स पे आप क्लिक करोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे भी आप सेम चीज़ यहाँ भी देख सकते हो। यूट्यूब के अंदर भी मेरा यूट्यूब अकाउंट adsense से कनेक्टेड है, राइट। यदि आपका मोनेटाइजेशन इनेबल है तो ऑफकोर्स आपका अकाउंट भी adsense से कनेक्टेड होगा, राइट। आपका यूट्यूब चैनल भी adsense से कनेक्टेड होगा। तो यहाँ भी सेम देख सकते हो, लास्ट 28 डेज में जो एनालिटिक्स है लास्ट 28 डेज का कितने रेवेन्यू है, एस्टिमेटेड रेवेन्यू कितने हुए, व्यूज कितने हुए, लाइक्स डिसलाइक्स ऑन ऑल, हर चीज़ यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ अभी जाओगे तो let's say कि लास्ट 7 डेज में मेरी क्या एनालिटिक्स थी, क्या अर्निंग्स थी, तो वो भी देख सकते हो, राइट। $86 ऑलमोस्ट हुआ है। फिर वॉच टाइम क्या है, जो वॉच टाइम यहाँ दिखा रहा है, राइट, लाइक्स डिसलाइक्स सारी चीज़ें यहाँ दिखाता है। फिर आप देखना चाहते हो कि लेट से मेरी सितंबर की इनकम कितना है, तो यहाँ से ऑलमोस्ट सेलेक्ट कर सकते हो सितंबर। तो यहाँ जो देख रहे हो यही अमाउंट, एग्जैक्टली यही अमाउंट आपको यूट्यूब पे करेगा। इसके अलावा भी adsense एक होता है, राइट, adsense में भी लॉगिन करके देख सकते हो। चलो मैं adsense में दिखा देता हूँ, लेकिन adsense में गूगल ने खुद बोला है कि वहाँ जो डेटा है वो उतने एक्यूरेट नहीं है। Let's say कि मैं adsense में लॉगिन कर लेता हूँ, adsense का डेटा उतना एक्यूरेट नहीं माना जाता है, इसीलिए तो अभी मुझे मेरी सितंबर की जो इनकम है $364 फाइनली अपडेट उन्होंने किया है। यहाँ पे जाने के बाद अब परफॉर्मेंस रिपोर्ट पे क्लिक करना है। परफॉर्मेंस रिपोर्ट पे क्लिक करने के बाद आपको ये जो ऐड है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद प्रोडक्ट्स पे क्लिक करने होंगे आपको। और मैं अपने यूट्यूब चैनल का अर्निंग चेक करना चाह रहा हूँ, तो आपको दो चेक बॉक्स सेलेक्ट करने होंगे। पहला hosted AdSense for content and second YouTube host. ये दोनों सेलेक्ट करने के बाद थर्ड, पहला नहीं सेलेक्ट करना है। ये होता है यदि आपको आपका खुद का ब्लॉग है उसका अर्निंग चेक करना है तो ये सेलेक्ट करना होता है। सिर्फ यूट्यूब का चेक करना है तो आपको सेकेंड और थर्ड चेक बॉक्स को चेक करना होता है और अप्लाई पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आज की अर्निंग मेरी देखिए $3 हुआ है। इसी तरह यहाँ से देख सकते हो कि अक्टूबर की कितनी इनकम है, तो अक्टूबर का आप देखोगे तो $118 देख रहा है, राइट, ऑलमोस्ट 118 दे रहा है। लेकिन यही मैं चेक कर रहा था यूट्यूब पे, राइट, यूट्यूब पे जाकर चेक करोगे तो वहाँ एक्यूरेट देता है, लेकिन यहाँ एक्यूरेट नहीं देता है। यहाँ मैं जाऊँ यूट्यूब पे जाऊँ, यूट्यूब स्टूडियो पे जाऊँ, यूट्यूब स्टूडियो में आप जाओगे और एनालिटिक्स में जाओगे तो यहाँ बहुत एक्यूरेट दिखाता है। और ये देखेंगे let's say कि मैं अक्टूबर का देखना चाहता हूँ तो अक्टूबर का यहाँ जो अर्निंग है 217, ये करेक्ट है, लेकिन adsense वाली करेक्ट नहीं है। adsense में $118 ऑलमोस्ट दिखा रहा है this month का, this month मतलब अक्टूबर का, और यहाँ दिखा रहा है 217, ये एक्यूरेट है, बिल्कुल एक्यूरेट है। उसी तरह आप यूट्यूब पे जाके देखोगे, यूट्यूब पे भी एनालिटिक्स का ऑप्शन होता है, यूट्यूब पे यही एग्जैक्टली यही अमाउंट दिखाएगा आपको। यूट्यूब पे गया मैं, एनालिटिक्स में गया, और ड्रॉप डाउन में मैं सेलेक्ट करता हूँ अक्टूबर, राइट। अक्टूबर का इनकम देखिए यहाँ एग्जैक्टली $217.58 दिखा रहा है, ये मेरी इनकम है, लेकिन adsense की इनकम सही नहीं दिखाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना, आपको रेवेन्यू खुद का चेक करना है तो ऑलवेज आपको ट्रस्ट करना है कि यूट्यूब में जो एनालिटिक्स है वहाँ चेक करें, नहीं तो यूट्यूब स्टूडियो है, यूट्यूब स्टूडियो वहाँ जाके आप चेक करो, एक्यूरेट इनकम दिखाता है। यहाँ डेट रेंज आपको सेलेक्ट करना, आपको किस डेट के लिए आपके रेवेन्यू चेक करने हो अकॉर्डिंगली आप चेक कर सकते हो। कस्टम रेंज भी चेक कर सकते हो इस डेट से इस डेट तक, तो आपका क्लियर एनालिटिक्स देगा। सिर्फ रेवेन्यू ही नहीं देख सकते, बाकी सारी चीज़ें, वॉच टाइम क्या हुआ है, राइट, लाइक्स कितने हुए हैं, डिसलाइक्स कितने हुए हैं, कमेंट्स कितने आए हैं, शेयर्ड कितने हुए हैं, वीडियोज इन प्लेलिस्ट कितने हुए हैं, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो यहाँ इस एनालिटिक्स में। तो बस इस वीडियो में मुझे इतना ही बताना था। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा प्लीज़ लाइक बटन पे क्लिक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चले कि यदि ये यूट्यूब क्रिएटर है तो कैसे अपना रेवेन्यू चेक कर सके करेक्टली। उन्हें adsense पे रिलाई नहीं करना चाहिए ऑलवेज। जो गूगल यूट्यूब चैनल के अंदर जो एनालिटिक्स है वहाँ पर एक्यूरेट बिल्कुल दिखाता है, यहाँ पे आप चेक करो, नहीं तो यूट्यूब स्टूडियो में जाके चेक करो, वो बिल्कुल एक्यूरेट दिखाता है। adsense वाली डेटा इनएक्यूरेट होता है। तो दोस्तों बस इस वीडियो में मुझे इतना ही सिखाना था। यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया KK Hindi ज्ञान, तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के वीडियो आपको हमेशा देखने को मिलेगा। और मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ अच्छी जानकारी, कुछ टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ न्यू जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।